बजाज पलसर सल्स ब्रेक अप फरवरी 2022 तू 125, 150, 160, 180, 200, 250 बजाज पलसर सीरीज की घरेलू बिक्री में फेबरी 2022 में गिरावट 32.54 प्रतिशत दर्च की गई बजाज के लिए पलसर श्रिंखला ने हमेशा बिक्री को बढ़ावा दिया है वर्तमान प्रदर्शन ने इच्छा के लिए बहुत कुछ छोड़ दिया है हाला की यह केवल पलसर की दूर्दशा नहीं है मोटर साइकल खेंड में हाल के दिनों में बड़ी मात्रा में गिरावट देखी गई है कुल योई घरेलू पलसर की बिक्री 81,454 एकायों से घट कर 54,951 एकाय रह गई वॉल्यूम लॉस्ट 32.54 फीसदी की गिरावट के साथ 26,503 यूनिट रहा मॉम की बिक्री 66,839 एकायों से गिर गई 17.79 फीसदी की गिरावट के साथ वॉल्यूम लॉस 11,888 यूनिट बताया गया है बजाज पलसर बिक्री गोलमाल फेबरी 2022 पलसर 125 की बिक्री 39,323 एकायों से गिर कर 30 के एकाय पर आ गई 23.69 फीसदी की गिरावट के साथ वॉल्यूम लॉस 9,317 यूनिट रहा मॉम की बिक्री 44,181 एकाय से गिर कर 32 प्रतिशत की गिरावट पर आ गई वॉल्यूम लॉस 14,175 यूनिट है पलसर 150 cc की बिक्री 25,550 एकायों से गिर कर 17,804 एकाय रह गई 30.32 फीसदी की गिरावट के साथ वॉल्यूम लॉस 7,746 यूनिट पर है मॉम की बिक्री 11,239 एकायों से 58.41 प्रतिशत की वृद्धी के साथ हुई है वॉल्यूम गेन 6,565 यूनिट है 25,03 6,04 बजे वियस्ट 160, 182 हंड़स की पलसर रेंज 11,643 एकायों से घट कर 4,666 एकाय रह गई 60 प्रतिशत की गिरावट के साथ वॉल्यूम लॉस 7 के यूनिट के ठीक नीचे रहा मॉम की बिक्री 5,407 एकायों से गिर कर 750 एकायों के ठीक नीचे वॉल्यूम हानी पर आ गई 220 एफ और 250 की बिक्री 4,938 एकायों से घट कर 2,475 एकाय रह गई वॉल्यूम लॉस 2,463 यूनिट रहा मॉम की बिक्री 6 के यूनिट से गिर कर 58,83 प्रतिशत की गिरावट आई है बजाज पलसर एक स्पोर्ट्स ब्रेक अप फेबरी 2022 निर्यात में भी गिरावट आई लेकिन घरेलू बिक्री में गिरावट के रूप में कहीं भी तेज गिरावट नहीं आई 26,143 यूनिट पर 15.29 फीसदी की गिरावट दर्ज की गई है बिक्री 30,863 यूनिट से गिर कर 4,720 यूनिट के वॉल्यूम लॉस पर आ गई मॉम निर्यात 31,410 एकायों से गिर गया 16,77 प्रतिशत की गिरावट के साथ वॉल्यूम लॉस 5.2 के यूनिट से अधिक था पल्सर 161,80 तू हंडर्ड सेग्मेंट का निर्यात 14,689 एकायों से नीचे 13,518 एकायों पर बैठता है वॉल्यूम लॉस 1171 यूनिट पर 7.97 फीसदी की गिरावट दर्ज की गई है मॉम की बिक्री 13,684 एकाय से मामूली रूप से गिर गई पल्सर 150 का निर्यात 10,698 एकायों से घट कर 7,788 एकाय रह गया वॉल्यूम लॉस 2.9 के यूनिट रहा मॉम की गिरावट लगभग 1.1 के एकाय है जो 8,874 एकाय से नीचे है पल्सर 125 का निर्यात 4,644 एकायों से घट कर 4,065 एकाय रह गया मॉम की बिक्री 4,628 यूनिट से गिर कर 563 यूनिट के वॉल्यूम लॉस पर आ गई वॉल्यूम लॉस 579 यूनिट बताया गया है 220F 250 यॉय की बिक्री में मामूली गिरावट 832 एकायों से 772 एकायों तक कम है मॉम का निर्यात 4,224 एकायों से गिर कर एक पांचवे पर आ गया वॉल्यूम लॉस 3,452 यूनिट बताया गया है February 22 में बजाज पल्सकी कुल बिक्री February 2022 में पल्सकी कुल बिक्री में एक तिमाही की गिरावट आई 112,317 एकायों से घट कर 81,094 एकाय हो गई वॉल्यूम हानी 31,223 एकाय पर 27,80 प्रतिशत की गिरावट दर्ज की गई है, मॉम की कुल पल्सर बिक्री 98,249 एकाय से घट कर 17,46 प्रतिशत की गिरावट आई है वॉल्यूम लॉस 17,155 यूनिट बताया गया है पल्सर 125 की बिक्री 43,967 एकायों से घट कर 24,071 एकाय रह गई है वॉल्यूम लॉस 9,896 यूनिट बताया गया है पल्सर 150 की बिक्री 36,248 एकायों से गिर कर 25,592 एकाय रह गई 29,40 फी सदी की गिरावट के साथ वॉल्यूम लॉस 10,656 यूनिट रहा मॉम की कुल बिक्री 20,113 यूनिट से उपर है 5,479 यूनिट के वॉल्यूम गेन के साथ सल्स ग्रोट 27,24 फी सदी रही 160,180,200 की बिक्री 31 प्रतिशत गिर कर 18,184 एकाय रह गई वॉल्यूम लॉस 8,148 यूनिट है जो 26,332 यूनिट से कम है मॉम वॉल्यूम लॉस 19,091 यूनिट से नीचे 907 यूनिट रहा 220F, 250 की बिक्री 43,73 प्रतिशत की गिरावट के साथ 3,247 एकाय तक गिर गई वॉल्यूम लॉस 5,770 यूनिट से कम होकर 2,523 यूनिट पर दर्ज किया गया है मॉम की बिक्री 10,236 एकायों से गिर कर 6,989 एकायों की चौका देने वाली मात्रा में आ गई